नमस्कार दोस्तों, आज की डेट में अपन बात करेंगे IRFC की। दोस्तों आज की डेट की अगर बात की जाए तो मार्केट की गिरावट के साथ एक परसेंट के ऊपर की गिरावट देखने को मिल रही है और स्टॉक ने अगेन सेकंड टाइम दोस्तों ऑलमोस्ट 80 के लेवल से ही रिजेक्शन लिया है, 74 के लेवल से बाउंस बैक करके। और मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बोला भी था कि जब तक स्टॉक 74 के ऊपर है तब तक दोस्तों अपसाइड की ही संभावना बनी हुई है। बड़ी तेजी के लिए 80 के ऊपर ब्रेकआउट देना पड़ेगा, ऐसा डिस्कशन अपना कल के वीडियो में ही हुआ है। तो आप चेक कर पाएंगे आज के डेट में बड़ी गिरावट देखने को मिली मार्केट की गिरावट के साथ, लेकिन इस सपोर्ट को नीचे क्यों ब्रेकडाउन नहीं किया दोस्तों। एग्जैक्ट इसी लेवल से 74 के लेवल से ही अभी छोटी मोटी बाइंग यहाँ पर देखने को मिल रही है, रिकवरी दिखा रहा है स्टॉक। तो यहाँ से अगर स्टॉक रिटेस्ट करके अभी एटलीस्ट 76 के ऊपर भी ब्रेकआउट दे गया तो फिर आपको दोस्तों 80 का लेवल अभी ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है, क्योंकि स्टॉक ने रिटेस्ट करके मतलब सेकंड टाइम भी नीचे की ओर ब्रेकडाउन नहीं दिया है। तो अभी दोस्तों एक दो जो दिन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे IRFC के लिए। अगर 74 के ऊपर ही सस्टेन होके यहाँ से 80 के ऊपर अगर ब्रेकआउट दे गया स्टॉक तो फिर आपको बड़ी तेजी IRFC दिखा सकता है।